नमस्कार, मैं हूँ नितेश कुमार और आप देख रहे हैं OneIndiया हिंदी। भारत की राजनीति में कई ऐसे नेता पैदा हुए जिनका किस्सा आज भी लोग सुनना पसंद करते हैं और उन्हीं नेताओं की सूची में एक नाम है Madhya Pradesh के भूतपूर्व मुख्यमंत्री Prakash Chandra Sethi का। कहा जाता है कि उन्होंने बेहद निचले स्तर की राजनीति से अपने करियर की शुरुआत भले ही की हो, लेकिन वो अपनी काबिलियत की वजह से जल्द ही मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठ गए थे। दरअसल जनवरी 1972 में सेठी को shayama charan shukla के बाद राज्य का सीएम बनाया गया था। indira gandhi की पसंद के चलते उन्हें यह पद सौंपा गया था। हालांकि उनकी इच्छा केंद्र की राजनीति में रहने की थी, लेकिन श्यामचरण को लेकर बड़े संघर्ष की वजह से इंदिरा ने उन्हें अपना प्रतिनिधि बनाकर Madhya Pradesh भेजा था। दरअसल उज्जैन में नगरपालिका अध्यक्ष से अपना राजनीतिक जीवन शुरू करने वाले Prakash Chandra Sethi की किस्मत के दरवाजे धीरे-धीरे खुलने लगे थे। राज्यसभा सांसद त्र्यंबक दामोदर पुस्तिके का निधन हो गया था। तब उप मुख्यमंत्री के लिए उम्मीदवार की तलाश शुरू हुई। विंध्य क्षेत्र के कद्दावर नेता अवधेश प्रताप सिंह का दौर था। किसी को राज्यसभा भेजना था। उस दौर में कांग्रेस एक नेता को दो बार राज्यसभा नहीं भेजती थी, इसलिए अवधेश प्रताप सिंह का नाम काट दिया गया और सेठी जी के नाम पर मोहर लगा दी गई। सेठी जी दिल्ली क्या गए, नेहरू सरकार में उप मुख्यमंत्री बने। पीसी सेठी बड़े नेताओं के करीब होते चले गए, चाहे शास्त्री हो या indira gandhi, सेठी जी हर पीएम के हमेशा खास रहे। हालांकि केंद्र की राजनीति में उन्हें पंडित जवाहरलाल नेहरू ने स्थापित किया था। जिस समय उन्हें सूबे की कमान मिली थी, उस समय Madhya Pradesh डाकुओं की समस्या से जूझ रहा था। सेठी जी डकैत समस्या से इतने तंग आ गए थे कि वो अब इस समस्या का हल गांधीवादी तरीके से नहीं निकालना चाहते थे। गृह विभाग के बड़े अधिकारियों से जब उनकी मीटिंग हुई तो उनकी एक लाइन के प्रस्ताव से वहां सब हैरान रह गए। सेठी ने कहा था कि डकैतों के छिपने के ठिकानों पर इंडियन एयरफोर्स बम गिरा दे तो टंटा ही खत्म हो जाएगा। नगरीय इलाकों में वायुसेना की तरफ से बम बारिश का ऐसा प्रस्ताव के बाद वहां काफी देर तक सन्नाटा पसरा रहा, लेकिन पीसी सेठी अपनी बात पर अड़े रहे थे। दिल्ली के नॉर्थ ब्लॉक से साउथ ब्लॉक पहुंचे और रक्षा मंत्री जगजीवन राम के दफ्तर पहुंच गए। बाबूजी को कुछ कहा और मुस्कुराते हुए परमिशन ले ली। दूसरे ही दिन एयरफोर्स के हेड ऑफिस में ऑपरेशन की तैयारी शुरू हो गई। सेठ जी भी भोपाल लौट आए, लेकिन कुछ दिन पहले अखबारों में इसकी खबर लीक हो गई और डकैतों तक ये बात पहुंच गई। उनमें से आधे डकैत तो घबराकर सरेंडर के लिए बातचीत करने लगे, बाकी आधे डकैत तो भागने की तैयारी में जुट गए। सरकारी रिकॉर्ड के मुताबिक उस समय 450 डकैत मुख्य धारा में लौट आए।
उस दौर के लोग बताते हैं कि भारतीय वायुसेना की बम बारिश की खबर पीसी सेठी के दफ्तर से ही लीक हुई थी। हालांकि ये अब सब बातें हवा हवाई कही जाती हैं। इसके साथ ही सेठी को प्रशासनिक चुस्ती और सख्ती के लिए भी याद किया जाता है। आपातकाल के समय उन्हें बेहद सख्ती से राज्य में लागू करवाया था। हालांकि बातचीत में अक्सर वो बहक भी जाते थे। उन्होंने अपनी छवि से अत्यधिक प्रेम था। रामपुर में आयोजित एक आम सभा को संबोधित करते हुए वो बोल गए थे कि लोग shayama charan shukla को खूबसूरत और सुंदर कहते हैं, पर मैं भी दिलीप कुमार से कम नहीं हूं। सेठी के कई किस्सों में से एक Ghulam Nabi Azad की किस्सा भी राजनीतिक गलियारों में बहुत प्रचलित है। दरअसल Prakash Chandra Sethi Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री थे। उस समय Ghulam Nabi Azad की शादी थी। आजाद की शादी में भाग लेने के लिए देश भर के दिग्गज नेता जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर पहुंचे थे। सेठी जी रात को ही शादी में हिस्सा लेने के बाद वापस भोपाल लौटना चाहते थे, लेकिन कुछ परिस्थितियां ऐसी बन गईं कि सेठी जी को रात श्रीनगर में ही बितानी पड़ी। लेकिन शाम को सेठ जी को याद आया कि रात में पहनने के लिए उनका पायजामा तो उनके पास ही नहीं है, इसके बगैर उन्हें नींद ही नहीं आती थी। उन्होंने अपने स्टाफ को ये बात बताई और सरकारी विमान को पायजामा लेने के लिए करीब 1600 किलोमीटर दूर भोपाल तक भेज दिया। उस समय के लोग कहते हैं कि विमान से उनका पायजामा रात 9 बजे श्रीनगर पहुंच गया था, जिसके बाद सेठी जी ने वो पायजामा पहना और सोने चले गए। आज सेठ जी इस दुनिया में नहीं है, लेकिन उनका ये किस्सा राजनीतिक गलियारों में ठहाकों के साथ सुनाया जा सकता है। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई होगी। ऐसी ही तमाम जानकारी के लिए आप बने रहिए OneIndiya Hindi के साथ।